दोस्तों, आज का ये video increase your financial IQ इस बुक के चैप्टर टू की समरी है, जिसमें Robert Kiyosaki बताते हैं कि financial IQ क्या होता है और किस तरह से financial IQ की हेल्प से हमारी जो आर्थिक सफलता है उसे मापा जाता है। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि financial IQ होता क्या है। तो दोस्तों, मिस्टर Robert Kiyosaki बताते हैं कि financial IQ वास्तव में हमारे financial intelligence को मेजरमेंट करने का एक तरीका है, यानी हमारी वित्तीय बुद्धि कितनी है इसे मापने का तरीका है, हम आर्थिक रूप से कितने सफल हैं या असफल हैं इसे मापने का एक तरीका है जिसे financial IQ कहा जाता है। और दोस्तों, जैसा कि आप आईक्यू के बारे में जानते हैं कि आईक्यू कम या ज़्यादा हो सकता है, ठीक उसी तरह से financial IQ भी कम या ज़्यादा हो सकता है। और अगर आप देखें तो हम सभी का अपना खुद का एक अलग-अलग financial IQ का लेवल है, किसी की financial IQ ज़्यादा है, किसी की कम है। तो इस तरह से आप देखें तो लो financial IQ भी हो सकता है, एवरेज financial IQ भी हो सकता है और हायर financial IQ भी हो सकता है। लोअर financial IQ का मतलब है कि अगर किसी व्यक्ति की आमदनी कम है, वो बहुत कम कमा पा रहा है, तो इसका सीधा मतलब है कि उस व्यक्ति का जो financial IQ है वो कम है। और अगर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा इनकम कमा पा रहा है तो वहाँ पे ये कहा जा सकता है कि उस व्यक्ति की जो ज़्यादा इनकम कमा पा रहा है उसकी जो financial IQ है वो ज़्यादा है। इसी तरह से अगर आप देखें तो अगर किसी व्यक्ति की इनकम और एक्सपेंस दोनों बराबर है तो यहाँ पे कहा जा सकता है कि उस व्यक्ति का जो financial IQ है वो कम है, क्योंकि वो जितना कमा रहा है उतना वो खर्च कर दे रहा है। और ये भी हो सकता है कि किसी व्यक्ति की एक्सपेंस ज़्यादा हो, यानी वो जो कमाता है उससे ज़्यादा वो एक्सपेंस करता है, तो ऐसे में कहा जा सकता है कि उस व्यक्ति का financial IQ बहुत ही कम है। ठीक इसी तरह से अगर कोई व्यक्ति बचत नहीं करता है या फिर वो टैक्स को सही तरह से मैनेज नहीं करता है, टैक्स में उसका जो ज़्यादा पैसा जाता है, या फिर अगर वो इन्वेस्टमेंट करता है वहाँ पे उसे रिटर्न बहुत कम मिलता है, तो ये सब लोअर financial IQ की निशानी है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि अगर किसी व्यक्ति का इनकम ज़्यादा है और एक्सपेंस कम है तो कहा जा सकता है कि उस व्यक्ति का जो financial IQ है वो ज़्यादा है। ठीक इसी तरह से अगर उसके पास बचत के पैसे ज़्यादा हैं, एक्स्ट्रा मनी है, सरप्लस मनी है, तो कहा जा सकता है कि उस व्यक्ति की जो financial IQ है वो ज़्यादा है। जिस व्यक्ति का जो अपने इन्वेस्टमेंट पे कंट्रोल ज़्यादा है, जो व्यक्ति जो टैक्स है वो कम पे करता है जबकि उसकी आमदनी ज़्यादा है, और अगर वो इन्वेस्टमेंट भी करता है तो उस पर लो रिस्क के साथ अगर हाई रिटर्न कमाता है तो ये कहा जा सकता है कि उस व्यक्ति का जो financial IQ है वो ज़्यादा है। तो दोस्तों, ये तो हो गई बात कि financial IQ होता क्या है। आइए अब ये देखते हैं कि financial IQ कितने तरह का होता है। तो दोस्तों, मिस्टर Robert Kiyosaki बताते हैं कि financial IQ पांच तरह के होते हैं। जो सबसे पहला होता है वो होता है making more money financial IQ, यानी कि पैसे कमाने की जो हमारी क्षमता है उसके बारे में financial IQ.
और दूसरा है प्रोटेक्टिंग योर मनी, यानी जो भी हमारी कमाई का पैसा है उसमें से हम कितना अपने पास रख पाते हैं, किस तरीके से उसे मैनेज करते हैं, उसको हम बोलते हैं प्रोटेक्टिंग योर मनी। और ये है दूसरी तरह का financial IQ. तीसरा है बजटिंग योर मनी, यानी कि अपने पैसे को बजट के साथ मैनेज करना। और चौथा है लिवरेजिंग योर मनी, यानी कि पैसे को काम पर लगाकर पैसे से पैसे बनाना। और पांचवा है इम्प्रूविंग फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन। तो इस तरह आप देखें तो मिस्टर Robert Kiyosaki ने इन पांच तरह के financial IQ बताए हैं, जिसके बारे में अलग-अलग उन्होंने अलग-अलग चैप्टर में डिस्कस किया हुआ है, जो हम आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे और अलग-अलग जो चैप्टर्स है उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल आइए इस वीडियो में शॉर्ट में बेसिक्स देखते हैं कि इन अलग-अलग financial IQ का मतलब क्या है। तो दोस्तों सबसे पहला है मेकिंग मोर मनी। इसका मतलब ये है कि अगर कोई व्यक्ति अधिक आमदनी कमा रहा है तो उसका जो financial IQ है वो ज़्यादा रहेगा। अगर कोई औसत आमदनी कमा रहा है तो उसका जो financial IQ है वो औसत ही माना जाएगा। और अगर कोई व्यक्ति कम आमदनी कमा पा रहा है तो उसका जो financial IQ है वो कम है। यानी अगर कोई व्यक्ति एक लाख रुपए आज कमा रहा है तो उसका financial IQ ज़्यादा माना जाएगा उस व्यक्ति से जो आज पचास हज़ार रुपये कमा रहा है। और दोस्तों दूसरा financial IQ है प्रोटेक्टिंग योर मनी, यानी कि जो भी हम पैसे कमा रहे हैं, जो भी हमारे पास बचत के पैसे हैं, उनकी हम सुरक्षा करें। दोस्तों याद रखिए कि एक सिंपल ट्रूथ है कि जो दुनिया है वो आपसे आपका पैसा छीनने के लिए बैठी है और अलग-अलग तरीके हैं जहां जिस तरह से आप अपना जो पैसा है वो गंवा सकते हैं। जैसे कि फटाफट अमीर बनने की बहुत सारी योजनाएं होती हैं, स्कीम्स होती हैं, जिसमें अगर आप फंसते हैं तो आप अपना पैसा बहुत ही आसानी से गंवा सकते हैं। इसके अलावा देखेंगे कि महंगाई हो गई या फिर टैक्स हो गया जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हमें पे करना होता है, इससे भी जो हमारी कमाई का जो पैसा है, जो हमारी आमदनी है, जो हमारा बचत का पैसा है, उसमें कमी आ जाती है। तो इन सभी चीज़ों से हमें अपने पैसे को सुरक्षित रखने की ज़रूरत है। तो इसे ही कहा जाता है दूसरे लेवल का financial IQ जो है प्रोटेक्टिंग योर मनी। तो दोस्तों ये कुछ एग्जाम्पल है जिससे आप समझ सकते हैं कि किस व्यक्ति की financial IQ ज़्यादा मानी जाएगी और किसकी कम मानी जाएगी। और दोस्तों तीसरा financial IQ है budgeting your money. Budgeting is very important. Mister Robert Kiyosaki बताते हैं कि आप कितना कमाते हो, इससे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आप कमाए गए पैसे में से कितना अपने पास रख पाते हो, और इसी का नाम है बजट। अगर आप बजट बनाते हैं तो बजट आपकी हेल्प करता है कि आप जो पैसे कमाते हैं उसमें से कितना आप अपने पास रख पाएंगे, सेव कर पाएंगे, वो तय करता है कि आप बजट किस तरीके से करते हैं। बहुत सारे लोग जिनकी आमदनी तो ज़्यादा होती है लेकिन बचत बहुत कम कर पाते हैं, तो ऐसे व्यक्ति का आमदनी ज़्यादा होने के बावजूद उनका जो financial IQ है वो लो माना जाएगा। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो अगर किसी व्यक्ति की आमदनी ज़्यादा है और वो बचत भी ज़्यादा करता है तो उसकी जो financial IQ है वो ज़्यादा मानी जाएगी। और तीसरा, अगर किसी व्यक्ति की आमदनी औसत है और वो जो बचत है वो भी औसत कर लेता है, तो उसकी जो financial IQ है वो औसत के बराबर मानी जाएगी। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि अगर कोई व्यक्ति एक लाख रुपए कमा रहा है लेकिन वो सिर्फ दस हज़ार रुपये ही बचा पा रहा है और नब्बे हज़ार रुपये उसके एक्सपेंस में यानी हर महीने खर्च हो जा रहे हैं, तो उस व्यक्ति का financial IQ बहुत लो माना जाएगा उस व्यक्ति की तुलना में जो सिर्फ पचास हज़ार रुपये कमा रहा है लेकिन सिर्फ वो तीस हज़ार रुपये में अपना पूरा खर्चा मेंटेन कर ले रहा है और उसके पास हर महीने बीस हज़ार रुपये सेव हो पा रहे हैं, तो उस व्यक्ति का financial IQ ज़्यादा माना जाएगा। भले ही वो पचास हज़ार रुपये कमा रहा है लेकिन क्योंकि वो बीस हज़ार रुपये सेव कर ले रहा है तो इस यहाँ पे उसकी जो financial IQ है वो ज़्यादा मानी जाएगी, ना कि उस व्यक्ति की जो एक लाख रुपये भले कमा रहा है लेकिन वो नब्बे से पंचानवे हज़ार खर्च ही कर दे रहा है। और दोस्तों चौथा financial IQ है लिवरेजिंग योर मनी। इसका मतलब है कि आप अपने जो पैसे हैं उसको सेफ तरीके से इन्वेस्ट करिए, इन्वेस्ट करने के साथ उसे आप ग्रो करिए और लो रिस्क के साथ आपको वहाँ पे हाई रिटर्न कमाना है। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका जो financial IQ है वो ज़्यादा माना जाएगा। ज़्यादातर आप देखेंगे कि लोग बहुत ही सेफ इन्वेस्टमेंट करते हैं लेकिन सेफ इन्वेस्ट करने के चक्कर में वहाँ पे बहुत ही लो रिटर्न कमाते हैं। और दूसरी तरफ बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हाई रिस्क उठाते हैं और हाई रिस्क के साथ इन्वेस्टमेंट तो कर लेते हैं लेकिन उन्हें हाई रिटर्न नहीं मिल पाता। इस तरह से अगर आप देखें तो अगर आप हाई रिस्क के साथ इन्वेस्ट कर रहे हैं लेकिन आपको जो रिटर्न है वो लो मिल रहा है तो आपकी जो financial IQ है उसे लो माना जाएगा। दूसरी तरफ अगर आप लो रिस्क के साथ हाई रिटर्न कमा पा रहे हैं तो यहाँ पे आपकी जो financial IQ है वो हाई financial IQ मानी जाएगी। तीसरा, अगर आप एवरेज रिस्क उठाते हैं और एवरेज रिटर्न कमाते हैं तो यहाँ पर आपकी जो financial IQ है वो एवरेज मानी जाएगी। और दोस्तों पांचवा financial IQ है अपने फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन को इम्प्रूव करते रहना। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि कहा गया है लर्निंग इज अर्निंग. तो अगर आप लर्निंग करते रहते हैं और वैलिड इन्फॉर्मेशन जुटाते रहते हैं तो आप जो इन्फॉर्मेशन जुटाएंगे उससे आप पैसे कमा सकते हैं। तो यहाँ पर मिस्टर Robert Kiyosaki बताते हैं कि अगर आप अपने स्किल्स में, अपने नॉलेज में, अपने एक्सपीरियंस में आप इन्वेस्ट करते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा रिटर्न दे सकता है। और यहाँ पे अगर आप अपने फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन को, फाइनेंशियल नॉलेज को इम्प्रूव करते रहते हैं तो आप माना जाएगा कि आपकी जो financial IQ है वो ज़्यादा है, क्योंकि आप ये समझ रहे हैं कि आपका जो दिमाग है, आपकी जो बुद्धि है, वो आपका सबसे बड़ा धन है। तो जो भी आप अपने आप में इन्वेस्ट करते हैं वहाँ से आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न मिल सकता है। तो ये एक तरह का financial IQ है और जो इस बात को समझता है उसकी financial IQ ज़्यादा मानी जाएगी। और जो व्यक्ति इस तरह की चीज़ें नहीं करता, अपने आप के ऊपर इन्वेस्टमेंट नहीं करता, अपने स्किल्स, अपने नॉलेज को इंप्रूव नहीं करता, उसकी financial IQ कम मानी जाएगी। तो दोस्तों अगर चैप्टर टू को समराइज़ किया जाए तो यहाँ पर मिस्टर Robert Kiyosaki सबसे पहले तो financial IQ को डिफाइन करते हैं। आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ इंपॉर्टेंट लेसन मिले होंगे और आपको समझ में आया होगा कि financial IQ क्या होता है और ये कितने तरह का होता है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आप हमारे नए वीडियोस मिस ना कर सकें। तो दोस्तों अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ बने रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।